नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है करण और आप मेरे साथ देख रहे हो PLASTOTECH the world of plastics. तो दोस्तों आज हम जो है कि आज हमारी जो वीडियो है, जैसा कि ओपन मशीन है हमारी, आप देख सकते हैं अभी एक स्ट्रक्चर है मशीन का जो ओपन स्ट्रक्चर है जिसमें हम चीज़ें फिट करते हैं। तो आइए आज ये जो इंजेक्शन यूनिट है हम इसके बारे में समझेंगे, थोड़ा डिटेल में समझेंगे। तो ये जो वीडियो है ये फ्यूटेक ग्रुप की है, जहाँ पे हमें ये वीडियो दिखाने का मौका मिला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो ये फ्यूटेक मशीनरीज हैं ये ओपन है, तो हम इसमें कुछ आपको बताएंगे। सबसे पहला जो बेसिक्स होता है वो होता है इंजेक्शन सिस्टम। यहाँ पे आप देखिए इंजेक्शन सिलेंडर्स हैं, तो ये इंजेक्शन सिलेंडर्स जो हैं वो पाइप से कनेक्टेड हैं। यहाँ पे हाइड्रोलिक जो ऑयल वगैरह है उसका इनपुट आउटपुट यहाँ से होगा। तो आप देख सकते हैं ये जो सेक्शन है यहाँ पे जो इंजेक्शन का ये ये इंजेक्शन सिस्टम और ये सक बैक का, यहाँ पे आपका स्क्रू जो है इंजेक्शन के बाद ये पीछे की तरफ स्क्रू को लेता है। तो अब जो है आप देखिए यहाँ पे जो आपको दिखेंगे ये हाइड्रोलिक जो है, ये हाइड्रोलिकली जब इसमें ऑयल होता है तो इस तरीके से मूवमेंट कराने का काम करते हैं, जैसे कि आपकी इंजेक्शन यूनिट फॉरवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन पे आती है, आगे या पीछे होती है। और उसके बाद बात करते हैं, ये आप देख सकते हैं जो ये आपको चमकता हुआ दिख रहा है स्टेनलेस स्टील टाइप का, तो ये जो है ये क्या है, ये गाइड, लीनियर गाइड है, जिसमें आप देख सकते हैं इसका लीनियर मूवमेंट होता है। लीनियर मतलब स्ट्रेट लाइन मूवमेंट। तो आप देख सकते हैं ये इस इन गाइड्स के द्वारा ये स्ट्रेट स्ट्रेटन जो है मूव कर पा रहे हैं। आप देखिए कितने आसानी से इन गाइड की मदद से जो है हम इस मशीन को ईजिली कर पा रहे हैं, वरना आप अपने हाथ से बेयरली इसको नहीं कर सकते हैं आसानी से। तो अब जो है अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हाइड्रोमोटर की। ये जो है हाइड्रोमोटर लगा हुआ है। हाइड्रोमोटर का क्या काम होता है? बेसिकली हाइड्रोमोटर का जो मेन काम होता है वो स्क्रू को रोटेट कराना, और जो रोटेशन होता है वो इस हाइड्रोमोटर के द्वारा किया जाता है। जो इस मशीन पे हाइड्रोमोटर, इसको हम बेस्ट इन क्लास जो है उसको बेस्ट से बेस्ट हमने लगाया है, ताकि जो इसका रोटेशन हो, क्योंकि स्क्रू जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी मशीन पे, तो जो स्क्रू जो है वो बेस्ट तरीके से इसका मूवमेंट होना चाहिए। यहाँ पे आप देखेंगे ये जो है स्क्रू को बांधने के लिए एक कपलिंग का इस्तेमाल करते हैं हम यहाँ पे। तो ये भी जो है ये डायरेक्ट जो है ये फ्यूटेक द्वारा ही बनाया गया है। इसका जो है खुद से बना बना के, ताकि स्क्रू जो है वो बेस्ट तरीके से फिट हो सके और इसमें स्क्रू जो है वो कभी भी जो है इससे बाहर नहीं निकलता, इसकी जो है वो पूरी गारंटी और पूरा ध्यान रखा जाता है। अब बात करते हैं एडजस्टमेंट की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ एडजस्टमेंट बोल्ट्स लगे हुए हैं। यहाँ पे आप बाकायदा देख सकते हैं किस तरीके के एडजस्टमेंट बोल्ट्स क्या फंक्शन कर रहे हैं कि इन एडजस्टमेंट बोल्ट्स के द्वारा आप जो ये पूरा यूनिट है इसको लेफ्ट और राइट कर सकते हैं यहाँ से, और इसके बाद यहाँ से आप इसको हाइट एडजस्टमेंट कर सकते हैं, मतलब ये ऊपर और नीचे ये पूरी यूनिट हो जाती, यहाँ से इसका लेफ्ट और राइट जो है इस तरीके से आप इसको मूवमेंट करा सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि जब आप मोल्ड में आपको अलाइनमेंट कराना है तो उसके लिए काफ़ी बेनिफिट होता है और बहुत जल्दी आप इसको कर सकते हैं। आगे बात करते हैं, आप यहाँ पे देखोगे तो जो है आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिखेगा कि जो आपका सिलेंडर है तो वो आप ओपन सिलेंडर यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से अटैच किया गया है इसको, क्या चीज़ें हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे इजीली जो है डिफरेंट जोन्स होते हैं। जैसा कि मैं आपको पहले भी वीडियोस में बता बता चुका हूँ कि किस तरीके के जोन्स होते हैं, जैसे कि फीड जोन, पहले आपका मटेरियल जो होता है वो फीड जोन में आता है, स्क्रू जहाँ पे होता है तो वो फीडिंग करता है। फिर उसके बाद जो होता है वो होता है कंप्रेशन जोन। यहाँ पे क्या होता है, स्क्रू में आपका जो कंप्रेशन होगा कंप्रेस करेगा मटेरियल को, और लास्ट होता है मीटरिंग जोन, जहाँ पे जो बचा खुचा मटेरियल होता वो पूरी तरीके से प्लास्टिसाइज हो जाता है। आगे बात करते हैं नोजल। आप नोजल देख सकते हैं, ये जो है नोजल का एरिया है। यहाँ पे जो नोजल है आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, जिस हिसाब का नोजल चाहिए, क्योंकि डिफरेंट टाइप्स के नोजल आते हैं। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक्स मशीन्स के थे जो फ्यूटेक मशीन्स का है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से ये OPENED है मशीन। तो यहाँ पे हमने दिखाने की कोशिश किया कि इंजेक्शन जो यूनिट है उसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं, क्या-क्या बेसिक पॉइंट्स थे वो कवर किया। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो थी इंजेक्शन यूनिट की। आगे आपको डिटेल में समझाएंगे बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि स्क्रू होता है तो स्क्रू में उसकी फ्लाइट्स कैसी होती हैं और उसकी डायमेंशन, ये सारी चीज़ें हम कैसे क्यों किस तरीके से सेट करते हैं, और, और भी जो आगे चीज़ें होंगी फर्दर डिटेल में हम एक एक वीडियोस में उसको क्लियर करते जाएंगे। तो जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल की घंटी दबा दीजिए और जुड़ जाइए PLASTOTECH the world of plastics में। मिलते हैं कुछ नया लेके अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।